नमस्कार दोस्तों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आप अपने आधार में mobile number को अपडेट कर सकते हैं या फिर चाइल्ड इनरोलमेंट कर सकते हैं घर बैठे। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आधार इनरोलमेंट सेंटर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसान तरीका है, घर बैठे आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर laptop से कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है और वहाँ पे आपको टाइप करना है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। ये आप टाइप करेंगे और टाइप करते ही इसकी वेबसाइट खुल के आ जाएगी और वेबसाइट में आपको नीचे एक लिंक दिखेगा I P P B customers, इस पे आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों आपको बता दें कि ये जो प्रोसेस है हंड्रेड परसेंट काम करता है। आपको हम दिखाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पर्सनल लिखा हुआ है, पर्सनल मर्चेंट पोस्टमैन जीडीएस, यानी कि अगर कोई पर्सनली अपना अपडेट करना चाहता है mobile number तो कर सकता है। मर्चेंट अगर कर रहा है तो मर्चेंट वाले पे क्लिक करेगा, पोस्टमैन जीडीएस तो वो, वो उस पे क्लिक करेगा। तो यहाँ पे पर्सनल पे क्लिक रहने देना है। और अगर आप अपना mobile number update कर रहे हैं तो यहाँ पे अपने mobile number update वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं आधार मोबाइल अपडेट, तो इस पे आप टिक कर देंगे। अगर आपको चाइल्ड इनरोलमेंट करना है तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पे mobile number को अपडेट कर रहे हैं तो इस पे क्लिक करके और नीचे आ जाएंगे। एक फॉर्म यहाँ पे होगा, इसको आपको फिल करना है। तो फॉर्म को जो है सावधानी पूर्वक आपको फिल करना है और क्या-क्या चीज़ें इसमें डालनी है वो चीज़ आप देख लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मिस्टर, मिसेस या मिस आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप करना है, फर्स्ट नेम। तो जैसा कि मेरा नाम Kuldeep मौर्य है तो यहाँ पे फर्स्ट में Kuldeep और लास्ट नेम में मौर्य टाइप कर देना है। तो यहाँ पे आप अपना नाम टाइप कर लेंगे और उसके बाद में mobile number आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो जो mobile number आप अपडेट करवाना चाहते हैं वो mobile number आपको यहाँ पे डालना है। तो दोस्तों किस तरह से फॉर्म फिल किया जाएगा उसके लिए हमने यहाँ टेन डिजिट के नंबर डाल दिए हैं, कोई mobile number नहीं डाला है। और उसके नीचे जो है ईमेल आईडी आपको डाल देना है। और ध्यान देना है आपको एड्रेस जब फिल करें तो आप अपना परमानेंट एड्रेस ही फिल करें यहाँ पे जो आपके आधार में पड़ा हुआ है। अगर आपने एड्रेस अपना चेंज कर लिया है तो आपको न्यू एड्रेस यहाँ पे डालना है, फिल करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड नंबर डाल देना है।
और पिन कोड नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपका जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस होगा तो यहाँ पे एक लिस्ट शो हो जाएगी, तो ये आप देख सकते हैं। तो जब पिन कोड नंबर डालेंगे तो आपका जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे और उसके नीचे का फॉर्म जो है ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। और दोस्तों आपको हम बता दें कि यहाँ पे सबसे नीचे एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट में आपको टाइप करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है dear sir please update my mobile number, my old mobile number, अगर आपको पुराना नंबर अपना याद है तो वो आपको डाल देना है, और my new mobile number जो आप नंबर अपडेट करवाना चाहते हैं वो आपको डाल देना है। और उसके बाद में और नीचे यहाँ पे I agree to term and condition ये आपको पढ़ लेना है और उसके बाद में टिक कर देना है। और टिक करने के बाद यहाँ पे टेस्ट वेरिफिकेशन नंबर होगा, इसको आपको टाइप कर देना है। और दोस्तों टेस्ट वेरिफिकेशन नंबर डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है और सबमिट करने के छः सात दिन बाद आपका mobile number अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको आगे भी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहेंगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।